अध्यापक पात्रता परीक्षा, टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट, प्रदेश की होने वाली सबसे बड़ी पात्रता परीक्षा, जिसका एक बैच संस्थान के द्वारा पिछले कुछ दिन पहले अनाउंस किया गया था, जिसमें आप में से बहुत सारे लोगों ने संस्थान पर भरोसा दिखा करके एडमिशन लिया है। संस्थान की उन बैचेस, उस बैच से आप लोग जुड़ चुके हैं। आज से हम लोग उस बैच के लिए एक प्रिपरेशन का सही रूप निर्धारित करने जा रहे हैं, जिसमें अभी भी कुछ Demo Classes आपको प्रोवाइड की जा रही हैं। पिछली कुछ क्लासेस को अगर आपने देखा होगा कि सभी विषय विशेषज्ञों ने, सभी अध्यापकों ने अपने अपने विषय के कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं को लेकर के आपके सामने चीजों को प्रेजेंट किया, क्योंकि यह एक ऐसी परीक्षा है जिसमें बहुत सारे प्रतिभागी भाग लेते हैं और इसलिए इसका चैलेंज अगर परीक्षा के दृष्टिकोण से देखा जाए, चाहे वो आपके प्राइमरी लेवल की परीक्षा हो, चाहे आपकी वो जूनियर लेवल की परीक्षा हो, इस परीक्षा का जो चैलेंज होता है बहुत ही बढ़ जाता है। तो हम सबकी भी एक जिम्मेदारी होती है कि हम सभी उस रणनीति के साथ, उस सशक्त रवैये के साथ आपकी तैयारी में आपके साथ रहें, जिससे कि आप अपनी सफलता को निर्धारित कर सके। ज्यादा समय ना लेते हुए हम विषय पर बात करना शुरू करेंगे। पिछले कुछ दिनों में आपने देखा था कि मैंने दो Demo Classes आपको प्रोवाइड किया था। हालाँकि जब हम बैच में आएँगे तो हम प्रॉपर शुरू से लेकर अंकों से लेकर के पढ़ना शुरू करेंगे और शुरू से लेकर अंत तक जो एक सही प्रक्रिया होती है मैथ्स को पढ़ने की, उसके हिसाब से हम लोग यहाँ पर पढ़ाई करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं संदीप तिवारी आप सभी का स्वागत करता हूँ आपकी इस ऑनलाइन क्लास में, जो कि मैं आपको टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आपने पिछला लेक्चर UPTET के Demo Classes के रूप में देखा होगा तो उसमें मैंने आपको औसत से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो कि आपकी परीक्षा पर पूछे जा सकते हैं, में पूछे जा सकते हैं, उनको मैंने समझाया था। वहां पे मैंने कुछ स्पेशल कैटेगरी की संख्याएँ, जैसे कि वह संख्याएँ सम थी, विषम थी, वह संख्याएँ क्रमागत थी, वह संख्याएँ आपकी जो है प्राकृतिक थी, पूर्ण थी, उनके वर्ग थे, उनके घन थे, उन सभी संख्याओं के औसत को निकालने का प्रोसेस समझाया, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं जिसमें भी आज भी मैंने औसत से ही संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स या उनके पहलुओं को निर्धारित किया है, अगर आप इसको देख रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप उन वीडियोस को भी जरूर देखें और समझें कि सही प्रोसीजर, सही प्रक्रिया प्रश्नों के हल करने का क्या हो सकता है। आज के इस लेक्चर में अगर मैं बात करूँ तो मैं यहाँ पर औसत के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपकी परीक्षा से डायरेक्टली आपकी परीक्षा में इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे मान लीजिए कोई एक समूह या कलेक्शन हो, उस समूह की अपना एक औसत होता है, क्योंकि उसकी अपनी एक संख्या होती है, क्वांटिटी होती है, और पर्टिकुलर किसी मान के लिए हम उसका औसत निर्धारित कर सकते हैं। समूह में अगर किसी एक सदस्य, किसी एक मान, किसी एक वैल्यू को या तो मैं शामिल कर लूँ या तो मैं निकाल दूँ, तो दो चीजों को हमें फेस करना पड़ता है, या तो औसत बढ़ जाता है या तो औसत घट जाता है। आप इस बात को ध्यान में रखिएगा, चाहे आप शामिल कर रहे हैं तो भी औसत बढ़ता है और औसत घटता है। एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे अगर आप अपने समूह में किसी कम वैल्यू वाले व्यक्ति को शामिल करेंगे, जैसे किसी एक विभाग में किसी एक नई ज्वाइनिंग के बाद संख्या अगर बढ़ी है, नई ज्वाइनिंग वाला सदस्य अगर कम उम्र का है तो जो औसत आयु है वह आपकी घट जाएगी। जबकि अगर देखा जाए किसी एक समूह में, जैसे क्रिकेट टीम है, किसी एक अनुभवी खिलाड़ी को शामिल कर लिया गया जिसका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था, उसके आने से औसत बढ़ जाएगा। इसी कड़ी में कभी-कभी समूह में से किसी एक को निकाल देने से औसत बढ़ जाता है, जैसे किसी विभाग से हम अगर मान लीजिए किसी कम उम्र के व्यक्ति को निकाल दें, मतलब कम आयु के व्यक्ति को निकाल दें, तो उसके जाने से औसत बढ़ जाएगा। जब किसी एक ज्यादा आयु के व्यक्ति को अगर हम समूह से निकाल देंगे तो औसत ऑटोमेटिकली घट जाएगा। तो इन चार पांच स्थितियों को लेकर के आज के इस सेशन को मैंने तैयार किया है, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। मैं यहां पर शामिल करने और समूह से निकाल दिए जाने को केंद्रित करने जा रहा हूं। सबसे पहले मैं बात करता हूं किसी भी व्यक्ति को समूह में जब शामिल किया जाए, शामिल अगर किया जा रहा है तो क्या सिचुएशन जनरेट होगी, इसके लिए कुछ एक एग्जाम्पल के माध्यम से चीजों को समझते हैं। हम जैसे मैं आपसे डिस्कस करूं कि मान लीजिए एक क्लास है, कक्षा है, उस कक्षा में अभी तक कुल मिला के 10 छात्र थे। मान लीजिए उस कक्षा में 10 छात्र थे, उन 10 छात्रों की आयु का औसत अगर 15 वर्ष था, आयु का औसत क्या था, 15 वर्ष था, औसत 15 वर्ष था। अगर मान लीजिए उसमें अध्यापक को भी शामिल कर लिया गया, अगर हम उसमें टीचर को भी इंक्लूड कर ले रहे हैं, देखिए ध्यान से, अगर अध्यापक को भी हमने शामिल किया, अर्थात एक व्यक्ति समूह में और शामिल हुआ, उसके आने से हमने कहा कि औसत जो था एक वर्ष बढ़ गया। औसत क्या था, एक वर्ष बढ़ गया। अब आप देखे होंगे तो एक प्रश्न एक प्रकार से बन गया। वह प्रश्न क्या हुआ आप लोग ध्यान दीजिएगा। मैंने कहा कि एक कक्षा थी जिसमें 10 छात्र थे, जिनकी आयु का औसत 15 वर्ष था। अगर अध्यापक को भी हम समूह में शामिल कर ले रहे हैं तो औसत एक वर्ष बढ़ जाता है। हमसे पूछा गया कि अध्यापक की आयु क्या थी, हमसे आपसे कहा गया कि अध्यापक की आयु बताएं, अध्यापक की उम्र कितनी थी। अब इसको सॉल्व करने का जो सही एकेडमिक प्रोसेस होता है वह कुछ इस प्रकार से होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि औसत बराबर औसत बराबर योग बटा संख्या, औसत बराबर योग बटा संख्या। जो भी हमारे पास एक ऑब्जर्वेशन, एक कलेक्शन दिया जाता है, अगर उस कलेक्शन का हम औसत निकालना चाहें तो कलेक्शन, कलेक्शन के प्रत्येक मानों का योग कर दें और जितनी संख्या है उससे डिवाइड कर दें तो हम औसत प्राप्त कर लेते हैं। इस कड़ी में अगर मैं बात करूं यहां पर संख्या की जो हमारे पास दी गई थी और उनके औसत की, संख्या की और उनके औसत की, और फाइनली हम उनके योग की बात करें। देखिए हम तीन चीजों को लेकर चल रहे हैं, हम संख्या लिए हैं, औसत लिए हैं और हम लोग यहाँ पर योग लिए हैं। तो चलिए, आपने देखा कि एक विद्यालय था, उसमें कुल 10 छात्रों के बारे में बात की जा रही थी, उनका जो औसत था 15 वर्ष था।
संख्या में एक व्यक्ति का इंक्रीमेंट हुआ, मतलब टीचर इंक्लूड हुआ तो संख्या 11 हो गई। कहा गया औसत भी एक वर्ष बढ़ गया, अर्थात अब औसत हो जाएगा 16। मुझसे पूछा गया टीचर की आयु, अध्यापक की उम्र क्या थी। ऐसी दशा में अगर हम योग निकालें तो संख्या गुणे अगर हम औसत कर दे तो अध्यापक जब नहीं था तो सभी बच्चों की आयु की योग कितना था, 150। जैसे ही टीचर को शामिल कर लिया तो देखिए आपके सामने यहाँ पर 11 गुणे 6 कर दिया छाछठ और 11 एक के 11 में 6 जोड़ दिया तो आपका 17 हुआ, अर्थात 176 हो गया। अब जैसे टीचर इंक्लूड हुआ तो बच्चों के साथ टीचर को अगर लेकर हम योग निकाले तो 176 आया। अब बात करें जब टीचर नहीं था तो 150, जब टीचर इंक्लूड हुआ तो योग 176, अर्थात अध्यापक की उम्र अगर हम निकालना चाहें तो अध्यापक की उम्र यहाँ पर कितनी हो गई, 176 से आप 150 को घटा दें, अर्थात 26 वर्ष यहाँ पर अध्यापक की आयु थी। आपने देखा एक साधारण प्रोसेस से हमने इस तरह के प्रश्नों को हल किया जिसमें आपने किसी एक व्यक्ति को समूह में शामिल किया था, उसके आने से औसत बढ़ा था, उस व्यक्ति का, उस मान का, उस वैल्यू को ज्ञात करने के लिए मैंने यहाँ पर पहले योग निकाला, बाद में योग निकाला, दोनों का डिफरेंस किया, हमको यह मान प्राप्त हुआ। अब मैं इसको अगर अपने तरीके से समझाने की कोशिश करूं तो मैंने कहा मेरे पास एक संख्या थी और मेरे पास एक औसत था, दो जानकारियां हमको थी, इन दोनों जानकारियों की मदद से हम डायरेक्ट उस शामिल किए गए व्यक्ति का मान ज्ञात कर सकते हैं। कैसे? जैसे मैंने कहा कि पहले संख्या 10 थी, औसत 15 था, एक अध्यापक के शामिल होने से अर्थात संख्या 11 हुई, औसत में एक का इंक्रीमेंट अर्थात औसत 16 हुआ। आप ऐसी केस के लिए यहाँ पर या तो पुराने औसत को पकड़िए या तो नए औसत को लीजिए। अगर आप पुराने औसत को लेंगे तो आपको नई संख्या के पास आना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता देखिए पुरानी संख्या पुराना औसत, नई संख्या नया औसत। अगर आप पुराना औसत लेंगे तो नई संख्या के पास आना पड़ेगा, अगर आप नया औसत लेंगे तो पुरानी संख्या के पास जाना पड़ेगा। यह प्रोसेस दिमाग में रखिए। करना क्या होगा जाने के बाद, जितने का यहाँ इंक्रीमेंट हुआ है उस इंक्रीमेंट को इस पर अप्लाई करना होगा, जो मान आया ले जाकर के उसमें डायरेक्ट जोड़ देना होगा तो अध्यापक की उम्र ज्ञात हो जाएगी। या इससे अगर करते तो हम जाते जो इंक्रीमेंट हुआ है उस इंक्रीमेंट को इस पर अप्लाई करते, लाके इसमें जोड़ देते, तब भी टीचर की उम्र ज्ञात हो जाती। मतलब जब किसी भी व्यक्ति को समूह में शामिल किया गया तो हमें बस केवल इंक्रीमेंट चेक करना है, डिक्रीमेंट चेक करना है, उस शामिल किए गए व्यक्ति का मान हम लोग आराम से ज्ञात कर सकते हैं। आई होप ये चीज आपको समझ में आई होगी कि कैसे किया। या तो पुराना औसत नई संख्या पर इंक्रीमेंट अप्लाई करें या नया औसत पुरानी संख्या पर इंक्रीमेंट अप्लाई करें, जोड़ दें, उत्तर ज्ञात हो जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको और एक बात बताता हूं, इसी तरह के एक और प्रश्न की बात मैं आपसे करता हूं।
मान लीजिए मैंने कहा कि किसी एक आ, किसी एक विभाग में, ऐसे हम कह दे रहे किसी एक विभाग की बात कर रहे हैं, विभाग में अभी तक आठ कर्मचारी थे जिनकी आयु का औसत 40 वर्ष था, जिनकी आयु का औसत 40 वर्ष था। अब हम कह रहे हैं कि एक नए कर्मचारी की नियुक्ति हो जाने से, एक नए कर्मचारी की नियुक्ति हो जाने से औसत में आधे वर्ष की कमी हो गई। आधे वर्ष की कमी हो गई मतलब आपने देखा कि पॉइंट फाइव ईयर्स की क्या हो गई, कमी हो गई, अर्थात अगर देखा जाए तो नया औसत उनतालीस दशमलव पांच हो गया। अब आपने देखा कि मैंने इसे एक जनरल क्वेश्चन की बात करी, मैंने कहा कि एक विभाग था जिसमें कुल आठ सदस्य थे, आठ कर्मचारी थे। एक नई कर्मचारी की नियुक्ति होते ही, एक नई पहले चीज हमको बताया गया कि हमारे पास कुल आठ कर्मचारी थे, यहां पर मैंने कहा एक संख्या है और इस संख्या का अपना एक सर्टेन औसत है। आठ कर्मचारियों का जो औसत आयु थी वह चालीस वर्ष थी। एक नए कर्मचारी के शामिल होते अर्थात उसकी नियुक्ति होते ही संख्या बढ़कर नौ हो गई और औसत में कह रहा है पॉइंट फाइव की या आधे वर्ष की कमी हो गई। आप कह सकते हैं यहां पर आधे वर्ष की कमी हो गई, आधे वर्ष की क्या हो गई, कमी हो गई। तो जो शामिल किया गया अर्थात जिस व्यक्ति की नई नियुक्ति हुई है विभाग में, उस व्यक्ति की उम्र बताएं। आप इसको करने के लिए यहां पे थोड़ा आपको टिपिकल लग रहा होगा कि ये चीज थोड़ी सी टफ है। हमको क्या करना होगा, आप चाहे इसकी मदद लेते चाहे इसकी मदद लेते, आप इसके पास आते, इसके पास आते सी पॉइंट फाइव को या एक बटा दो को इसके साथ अप्लाई करते तो यह साढ़े चार हो जाता। साढ़े चार को बस इसमें से घटा देना होगा। जैसे ही घटाएंगे साढ़े चार तो आपको पता है यह पैंतीस दशमलव पांच वर्ष हो जाता। मतलब इसकी उम्र जो व्यक्ति अभी अभी शामिल हुआ है उसकी उम्र साढ़े पैंतीस वर्ष थी, जिसके आने से औसत में आधे वर्ष की कमी हो गई। मतलब जो वहां जोड़ने का काम था वह यहां घटाने का काम था। सेम चीज यहां पर आधा वर्ष अगर इसमें हमने इंक्लूड किया था या घटाया था तो यह 39.5 हुआ था। आप इसके पास जाते और इसका आधा करते, इसका आधा अर्थात एक बटा दो करते या वैल्यू चार होती, चार इसमें से अगर हम निकाल देते तो देखिए आपके सामने वैल्यू कितनी हो जाती, पैंतीस दशमलव पांच अर्थात साढ़े पैंतीस साल का वह व्यक्ति था जिसको समूह से समूह में शामिल किया गया था, या हम कह सकते थे जिसकी ज्वाइनिंग या नियुक्ति हुई थी उसकी उम्र साढ़े पैंतीस वर्ष थी, पैंतीस दशमलव पांच वर्ष थी। मेरे ख्याल से यह प्रोसेस आप लोग समझ गए होंगे कि इस प्रकार के प्रश्नों को अगर हल करना है तो हमें कैसी क्या प्रक्रिया अप्लाई करनी होगी। तो देखिए आपने देखा कि किस प्रकार से अगर किसी समूह में किसी को शामिल किया जाता है तो उसमें से इसको उसको शामिल किए जाने से कैसे औसत बढ़ जाता है और औसत घट जाता है। तो हमारा काम क्या होता है कि हम उस शामिल किए गए व्यक्ति के मान को ज्ञात करें। तो आपने इन दो एक ऑप्शनल या हम कह सकते हैं कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन के माध्यम से इस पूरे प्रोसेस को समझा कि यहां पर क्या स्थिति बन रही थी। अगर इस पर हम एक एक एग्जाम्पल करें तो चीजें और स्पष्ट हमारे सामने हो जाएंगी। जैसे कि मैंने से पहले से लिख रखा है, आप देखिए कहा गया 12 सदस्यों के समूह का समूह के भार का औसत 60 किलोग्राम है। हमारे पास यहां पर संख्या है कुछ सदस्यों की, आपने देखा कि कुल सदस्यों की संख्या 12 है। इनका जो औसत है आपने देखा कि वह 60 किलोग्राम है।
औसत कितना है? 60 किलोग्राम। एक व्यक्ति को और समूह में अगर हम शामिल कर ले तो संख्या यहाँ पर आपको पता है कितनी हो जाएगी, तेरह हो जाएगी, जिसके आने से औसत में दो किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है, अर्थात औसत आपका दो किलोग्राम बढ़ करके या बासठ किलोग्राम हो जाता है। तो शामिल किए गए व्यक्ति का भार ज्ञात कीजिए। तो आपके सामने प्रोसेस है, तरीका है, तरीका आपने समझा है। आप इस पुराने औसत को लेकर नई संख्या के पास आ सकते हैं या इस नई औसत को लेकर पुरानी संख्या के पास जा सकते हैं। दोनों से हम लोग इस प्रश्न का उत्तर आराम से दे सकते हैं। कैसे करेंगे? अगर मान लीजिए इसको अप्लाई करते हैं तो हम तेरह गुणे दो करें, अर्थात लाकर इसमें 26 जोड़ दें, तो इसका जो भार होगा वह आपका छियासी किलोग्राम हो जाएगा। या हम इस बारह गुणे दो को हम लाकर अर्थात इसमें 24 जोड़ दें तो 24 जोड़ने से देखिए तब भी आपका छियासी किलोग्राम हो जाएगा। अर्थात जिस व्यक्ति को आपने शामिल किया है उस व्यक्ति का भार 86 केजी था, उसके शामिल होते ही औसत में 2 किलोग्राम की वृद्धि हुई थी। तो आपको कुछ नहीं करना होता है, संख्या औसत लिखना होता है, नई संख्या नया औसत लिखना है, डायगोनल प्रोसेस परफॉर्म करना है, इस इंक्रीमेंट को जस्ट इस पर अप्लाई करके यहां पर ऐड करना है शामिल करने की दशा में। यही सेम स्थिति जब समूह में से किसी को निकाल, समूह में शामिल करने पर औसत अगर मान लीजिए घट जाए तो क्या सिचुएशन होती है। जैसे अगर इस प्रश्न, इस एग्जाम्पल को हम लोग समझें, 11 खिलाड़ियों के रनों का औसत 40 है, 40 रन प्रति खिलाड़ी बनाते, अर्थात ग्यारहवें, सॉरी 10 खिलाड़ी थे, ग्यारहवें खिलाड़ी के आने से औसत में 3 रन की कमी हो जाती है, औसत आपका 3 रन घट जाता है, तो उस ग्यारहवें खिलाड़ी ने कितने रन बनाए थे। अर्थात इसमें भी देखा कि पहले जो संख्या थी वह आपने देखा कि यहां पर कितनी थी, 10 थी, और जो उनका औसत था वह औसत आपने देखा कितना था, 40 था। संख्या 10 थी, औसत 40 था। इसके बाद हमने कहा कि जैसे ही एक खिलाड़ी को इसमें हमने शामिल किया संख्या 11 हो गई और औसत में यहां पर बोला गया 3 रन की कमी, अर्थात यहां पर माइनस तीन, मतलब यह औसत 37 हो गया। अब आपके सामने स्थिति है, देखिए आप लोग इसको कैसे परफॉर्म कर सकते हैं। आप इस पुराने औसत को लेकर नई संख्या के पास आते, गुणे तीन करते और 33 इसमें से घटाते, अर्थात उस खिलाड़ी ने 7 रन बनाए थे। जो खिलाड़ी ग्यारहवां शामिल हुआ वो 7 रन बढ़ा बनाया है, जिसकी वजह से औसत में 3 रन की कमी हो गई। या हम इसको प्रोसेस करते, इसके पास जाते, गुणे तीन करते, 3 क्योंकि कमी हुई है, 30 इसमें से घटाते, तब भी आपको देखिए कि यहाँ पर उस खिलाड़ी के द्वारा बनाए गए रनों की संख्या पता चल जाती कि वह खिलाड़ी जो ग्यारहवां है और उसके आने से अगर औसत में 3 की कमी हुई है तो उस खिलाड़ी ने कुल मिला के 7 रन बनाए हैं। तो मेरे ख्याल से यह प्रोसेस आप समझ गए होंगे कैसे परफॉर्म किया जाता है। यहां पर आपने देखा कि समूह में शामिल किया गया तो यह स्थिति बनकर आ रही है। मान लीजिए समूह से किसी को निकाला जाए, ध्यान दीजिएगा, समूह से समूह से निकालने पर आधारित। अगर मान लीजिए मैं समूह के निकालने की बात कर रहा हूं, निकालने पर आधारित अगर हम लोग फोकस करके चलें, मैंने शुरुआत में ही बता रखा है कि चाहे समूह में शामिल किया जाए या समूह से निकाला जाए, दोनों दशाओं में औसत बढ़ता भी है और औसत घटता भी है। एग्जाम्पल के माध्यम से चीजों को समझेंगे तो सारी बातें आप स्पष्ट कर पाएंगे और सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। मैंने कहा अगर मेरे पास कुल पंद्रह सदस्यों का समूह था, हमारे पास पंद्रह सदस्यों का समूह था जिनका एक औसत मान, वह औसत मान जरूरी नहीं कि आयु हो, जरूरी नहीं कि भार हो, औसत मान कुछ भी था, सपोज करिए औसत मान दस था, उसमें से हम किसी एक सदस्य को निकाल दे रहे हैं। किसी एक सदस्य को निकालते ही सदस्यों की संख्या चौदह हो गई और उसके निकाल देने से मैंने कहा औसत में देखिए अभी हम क्या कर रहे हैं, जैसे हम कह रहे हैं वृद्धि की बात करें, मैं कह रहा हूं औसत दो बढ़ जाता है, औसत मान दो बढ़ जाता है, अर्थात औसत हो जाता है बारह। हमसे कहा जाए जो व्यक्ति या जो मान निकाला गया उसकी वैल्यू या उसका मान क्या था, मतलब जो मान निकाला गया, जैसे क्वेश्चन को अगर समझा होगा आपने तो यहां पर स्थिति ये थी कि हमारे पास सदस्य थे, अगर ध्यान दिया जाए उनका औसत था, सदस्य थे उनका औसत था। हम लोग अगर प्रोसेस करें तो हम लोग योग भी सोच सकते हैं यहां पर इस स्थिति को समझें अगर तो कैसे देखिएगा, सदस्य थे उनका औसत था, अगर दिमाग लगाएं तो उनका योग भी बनेगा। अब अगर देखा जाए तो आपसे क्वेश्चन में क्या कहा है, क्वेश्चन में कहा है कि हमारे पास पंद्रह सदस्य थे किसी कंडीशन में जिनके किसी भी मान का औसत दस था, एक सदस्य को निकाल देने से संख्या चौदह हो गई और औसत में दो की कमी, औसत में दो की कमी आई और दो की कमी, दो की वृद्धि हुई, जिससे कि मान, औसत मान बारह हो गया। अब हमसे पूछा गया जो निकाला गया है उसका मान बताइए, तो हमने सपोज करिए यहां पर योग निकाला तो डेढ़ सौ आया और इधर हमने बारह गुणे चौदह किया तो चौदह दूना अट्ठाईस होता है, कैरी दो, चौदह के चौदह दो, सोलह अर्थात एक सौ अड़सठ हुआ। अब इसमें से इसको घटाएंगे तो जो निकाला गया उसका मान यहां पर क्या होगा, अट्ठारह होगा। आप समझ गए होंगे कि कैसे यह प्रोसेस बनकर आ रहा है, मतलब वह जो मान निकाला गया है उस वैल्यू को हम अट्ठारह कह रहे थे, जिसके जाने से औसत में दो की वृद्धि हुई है। यह स्थिति हमारे सामने यहां पर बनकर आ रही है, जो आप लोगों ने यहां पर समझा होगा। अब ध्यान दीजिएगा, अब इसी चीज को अगर हम अपने प्रोसेस से लेकर चले जो मैंने आपको अभी बताया, देखिए उसी प्रोसेस को अगर हम लोग यहां पर परफॉर्म करें, जैसे अभी हम लोग टेक्निकली लेके चल रहे थे, मैंने कहा यहां पर संख्या था, यहां पर आपके सामने औसत था। अब देखिए हमने कहा पहले संख्या पंद्रह थी, औसत कितना था, दस था, संख्या में एक की कमी हुई, चौदह हो गई, औसत में कह रहा दो की वृद्धि हो गई। अब इस समय दो की वृद्धि होते ही यह मान आपके सामने बारह हो जाएगा। आपको क्या करना होगा, इस समय भी सेम प्रोसेस अप्लाई करना होगा जैसे वहां करते थे, बस एक कंडीशन दिमाग में रख करके। जब शामिल करते थे उस दौरान अगर बढ़ता था तो जोड़ा जाता था, घटता था तो घटाया जाता था, लेकिन जब निकाला जाएगा तो बढ़ने की दशा में घटाया जाएगा और घटने की दशा में जोड़ा जाएगा, बैलेंस करने के लिए। यहां पर क्योंकि वृद्धि हुई है, आप इसके पास जाइए, यहाँ पर आइए, इस वैल्यू को इसके साथ अप्लाई करिए और अप्लाई करने के बाद जो मान आया, जैसे देखिए आपने देखा कि चौदह दूना अट्ठाईस हुआ, अट्ठाईस से इसको घटा देंगे तो मान यहाँ पर दस, अठारह हो जाएगा। यही सेम प्रोसेस यहाँ पर परफॉर्म कर सकते थे। कैसे? हम इसको लेते, इसके पास जाते, हम इसका यूज़ इसके साथ करते, अर्थात इस दो के साथ गुणा करते तो यह मान तीस हो जाता। तीस में से अगर हम बारह निकाल देते तब भी हमको प्राप्त हो जाता अट्ठारह, अर्थात जो वैल्यू निकाली गई है उसका मान अठारह था, जिसके निकाले जाने से औसत में दो की वृद्धि हुई है। तो मेरे ख्याल से इस बात को समझ गए होंगे कि निकालने की दशा में अगर औसत में वृद्धि होती है तब तो घटाया जाएगा, और अगर कमी होती है तो जोड़ा जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर एक और बात लेते हैं, मान लीजिए कोई एक समूह था, देखिएगा ध्यान से, समूह की जो संख्या थी सपोज करिए दस थी, इनका जो औसत मान था, इन केस अगर सपोज करिए औसत मान मान लीजिए मैंने कहा बीस था। अगर हमने कहा कि उस समूह में से किसी एक व्यक्ति को हम निकाल दे रहे हैं, निकाल देने से संख्या क्या होगी, नौ होगी। कह रहा औसत में हमने कहा सपोज करिए दो की कमी हो गई, अर्थात औसत हो गया अट्ठारह। अगर हम प्रोसेस से परफॉर्म करें तो प्रोसेस में आपको पता है यह गुणा करने पर 200 होगा, इसको 18 गुणे नौ कर दें एक सौ बासठ होगा, इसमें से इसको घटा दें तो आप 10 से 2 निकला 8, 9 से 6 3, अर्थात 38 हुआ। अब इसी चीज को अगर मैं अपने प्रोसेस से परफॉर्म करूँ, मैंने कहा कि यहाँ पर अगर हम इस संख्या को लें जो पुराना औसत था, आए नई संख्या के पास, इसको इसके साथ परफॉर्म करें, नौ दूना अट्ठारह हो गया, क्योंकि कमी हुई है तो ले जाके जोड़ दीजिए अट्ठारह को, तो जो निकाला गया मान है वह अड़तीस होगा। या हम इसके पास जाते, इसके पास हम जाते, इस वैल्यू को अप्लाई करते, दस दूना बीस होता और इस बीस को इसमें जोड़ा जाता तो यह मान अड़तीस हो जाता। तो आपने इस प्रोसेस को समझ लिया होगा जो मैंने शुरुआत में बताया था। शुरुआत में जो मैंने यहाँ पर आपको एक फार्मूला लिखा था, इसको दिमाग में रखिएगा कि यहाँ पर क्या स्थिति बनकर आएगी। मैंने कहा अगर शामिल किया है, औसत बढ़ जाता है तो बढ़ने के लिए जोड़ना है और घटने के लिए घटाना है, सब्ट्रैक्ट करना है, मतलब यहाँ जोड़ करना है, जो वैल्यू हम प्रोसेस में लेकर चल रहे हैं यहाँ पर घटाव करना है। जबकि अगर हम कह रहे हैं निकाल देने पर औसत बढ़ा है तो आपको घटाव करना है और बढ़ा है तो घटा है तो आपको जोड़ करना है। बस उल्टा प्रोसेस आपको परफॉर्म करना है। जब शामिल करेंगे तो जोड़ करना पड़ेगा क्रॉस जाकर के, और निकाल मतलब ये ध्यान में रखिएगा, बढ़ा है तो जुड़ेगा, घटा है तो घटेगा, लेकिन निकाल देने पर अपोजिट हो जाएगा, बढ़ने की दशा में जोड़ा घटाया जाएगा और घटने की दशा में जोड़ा जाएगा। जो यह प्रोसेस किया उस पर भी अगर हम कुछ प्रश्न लेकर के आपको चीजें स्पष्ट करने की कोशिश करें तो और ज्यादा आपको क्लियर हो पाएगा। मैंने कहा एक परिवार के छह सदस्यों की औसत आयु, आयु का औसत 45 वर्ष है। छह सदस्य हैं जिनकी औसत आयु 45 वर्ष है। एक सदस्य जब कमाने चला जाता है तो औसत में डेढ़ वर्ष की वृद्धि हो जाती है, मतलब डेढ़ वर्ष औसत बढ़ जाता है। तो हमसे कहा गया कमाने गए सदस्य की आयु ज्ञात कीजिए। मैंने देखा यह संख्या थी, यह औसत था, आप ध्यान देना सभी लोग, संख्या था और औसत था, छह सदस्य थे, औसत था 45 वर्ष। एक व्यक्ति कमाने गया है, उसके जाते ही मतलब एक व्यक्ति समूह से अर्थात परिवार से निकल गया है, एक की कमी हुई है, औसत में कह रहा डेढ़ वर्ष की वृद्धि हुई है, एक दशमलव पांच ऐड हुआ है, एक दशमलव पांच ऐड होते ही यह मान छियालीस दशमलव पांच होगा, चाहे तो लगाते चाहे ना लगाते। आप इसके पास जाइए, इस वैल्यू को इसके साथ अप्लाई करिए। अप्लाई करने का मतलब डेढ़ को इसके साथ अगर अप्लाई करेंगे तो डेढ़ अप्लाई करते ही यह आपका साढ़े सात हो जाएगा, क्योंकि औसत बढ़ा है, वृद्धि हुई है, इसलिए वृद्धि हुई है तो आपको इसमें इसमें घटाना पड़ेगा, अर्थात सात दशमलव पांच को आपको घटाना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से यह सैंतीस दशमलव पांच हो जाएगा। सैंतीस दशमलव पांच में अगर आप सात दशमलव पांच जोड़ दीजिए तो पैंतालीस के बराबर हो जाएगा। चाहते तो इसकी हेल्प लेते, यहां पर जाते, इसी डेढ़ को इसके साथ अगर अप्लाई करते, डेढ़ अप्लाई करते तो यह वैल्यू नौ हो जाती, नौ इसमें से अगर हम घटाते, नौ घटाते तब भी आपके सामने सैंतीस दशमलव पांच हो जाता, पॉइंट फाइव नौ सात सोलह और तीन एक चार, अर्थात आपके सामने उस व्यक्ति की उम्र साढ़े सैंतीस साल थी जो व्यक्ति परिवार से कमाने गया था, जिसके जाते ही औसत में डेढ़ वर्ष की वृद्धि हो गई है। मतलब उसके जाते ही औसत मान यहां पर, मतलब उसकी उम्र कम थी, इसलिए उसके जाते ही औसत में डेढ़ वर्ष की वृद्धि हो गई है। ऐसी प्रोसेस बनकर सामने आई है। अगला देखिए क्वेश्चन समझिए, किसी कार्यालय के कुल आठ कर्मचारी हैं, किसी कार्यालय में कुल आठ कर्मचारी हैं जिनकी आयु का औसत 45 वर्ष है। मान लीजिए मैंने कहा है संख्या मेरे सामने और संख्या है यहां पर औसत है। हमने कहा कुल आठ कर्मचारी हैं जिनका औसत मान 45 वर्ष है। एक कर्मचारी जब रिटायर्ड हो गया, मतलब समूह से निकल गया, आपको पता है कि निकलते ही संख्या यहां पर सात हो गई, तो औसत आयु में तीन वर्ष की कमी हो जाती है। तीन वर्ष की कमी अर्थात तीन घटकर यह मान बयालीस हो जाएगा। अब जो रिटायर्ड हुआ है उसकी उम्र ज्ञात करनी कि उसकी उम्र क्या थी, बड़े आराम से हम ज्ञात कर सकते हैं। अगर हम इसको लें, इसको लेने के बाद हमें इसके पास जाना होगा क्योंकि यहां कमी हो रही, ध्यान दीजिएगा तीन से गुणा करने पर जो इक्कीस आएगा जोड़ना पड़ेगा, जोड़ेंगे तो छह चार दो छह, अर्थात जो निकला है, जो कर्मचारी रिटायर्ड हुआ है उसकी उम्र छाछठ वर्ष थी, क्योंकि उसकी उम्र ज्यादा थी इसलिए जाने से औसत में कमी हुई है। या तो हम इसको लेते, हम इसके पास जाते, आठ गुणे तीन करते, चौबीस आता, चौबीस को इसमें जोड़ देते, तब भी देखिए छाछठ वर्ष आ जाता, अर्थात जो व्यक्ति, जो कर्मचारी रिटायर्ड हुआ है उस कर्मचारी की आयु क्या थी, छाछठ वर्ष थी। तो आपने यहां पर आज की इस क्लास में दो चीजों को पढ़ा, समूह में से किसी एक को शामिल करना या समूह में से किसी को निकाल देना। दोनों स्थितियों में औसत बढ़ता था, औसत घटता था। कंक्लूजन क्या निकला कि अगर हम लोग यहां पर उस शामिल किए गए या निकाले गए व्यक्ति का मान या उस वस्तु का मान या उसकी वैल्यू को ज्ञात करना चाहते हैं तो इस क्रॉस प्रोसेस का यूज करें, जिसमें हम नए औसत को पुरानी संख्या के साथ या पुराने औसत को नई संख्या के साथ उस औसत में वृद्धि या कमी के हिसाब से परफॉर्म करते हैं।
शामिल किए जाने की दशा में फॉरवर्ड प्रोसेस अप्लाई करेंगे, अर्थात अगर बढ़ा है तो जोड़ेंगे, घटा है तो घटाएँगे, निकालने की कंडीशंस में उल्टा करना पड़ता है, बढ़ा है तो घटाएँगे, घटा है तो जोड़ेंगे। अगर यह प्रोसेस आप सही तरह से सीख पाए हैं तो मुझे लगता है कि यह परफेक्ट है, एक नंबर निश्चित है। तो ये टीईटी परीक्षा के लिए एक इंपॉर्टेंट पार्ट था जिसको मैंने आपको कवर कराया। आज के इस लेक्चर के माध्यम से हम लोग कक्षाओं को सुचारू रूप से सीक्वेंशियल प्रॉपर वे में शुरू करने जा रहे हैं बैचेस में। तो मेरे ख्याल से आप सभी लोग अब अपनी तैयारी को एक सही दिशा देना शुरू कर दीजिए और सही से प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दीजिए। होप सो ये चीजें आपको समझ में आई होगी और हम ऐसे ही और श्रृंखलाएं लेकर आपके साथ आते रहेंगे, आपके सेशंस आपके लिए कुछ सेशंस प्रोवाइड करते रहेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद, thanks a lot.